नमस्कार इस खास पेशकश में आपका स्वागत है मैं हूँ रवीश और इस खास पेशकश में हम बात करेंगे गौल टेस्ट मैच की जो टीम इडिया की गिरफ्त में नजर आ रहा है आपको बताएंगे किस तरीके से रवीश जड़ेज ने तीसरे दिन तिकड़ी बनाई यानि कितीन विकेट उन्होंने हासिल किये साथ ही साथ बात करेंगे ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट की भी जहां सेलरी का विवात थमने का नाम नहीं ले रहा है और देश की चैंपिन बेटी से भी आपको मिलवाएंगा हमारे साथ स्टूडिय में खास में मान मौझूद है हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट मनींदर सिंग उनके साथ हम बातचीत करेंगे लेकिन सबसे पहले गौल टेस्ट मैच की बात करते हैं 291 रंज सिर्फ शेलंका को बनाने दिये और बीच में बारिश ने भी अपनी खलल डाली ती मनी सर जहां तक अगर देखा जा तो जैसे एकस्पेक्टेड लाइन्स पे मैच होना चाही था उसी एकस्पेक्टेड लाइन्स पे मैच जा रहा है लेकिन सवाल एक थोड़ा सा यहां पर यह जरूर बन सकता है कि फॉलोओन की नौबत आई थी जहां पर विराट कोली फोर्स कर सकते थे फॉलोओन शेलंका को उन्होंने नहीं दिया इसके पीछे रनीती क्या है विराट कोली की मुझे लगता है सोच यह क्योंकि मैंने कल भी बात कही थी कि अगर 200 से जादा रन्स हो जाते तो मुझे लगता है मुझकि अपने बोलर्स को प्रिजर्व करके चलना चाहते हैं आप देखें तीन तीन दिन के गैप में यह सभी टेस्मैचे खेले जाने हैं इसे में बोलर्स को प्रिजर्व करना बहुत ज़रूरी है आप देखें जादा टाइम उन्होंने चारी बोलर्स यूज़ किये और जिन्होंने 25-35-35-35-35-35-35 तो किये ही हैं तो ऐसे में अपने बोलर्स को बचा के भी चलने की नीती है दूसरा यह भी है कि कुछ रंज और अगर जल्दी से बना दे तो बोलर्स को भी इनफ रेस्ट मिल जाएगा और फिर श्री लंका को जब दुबारा बैटिंग के लिए लाएं तो उनके ओपर एक दबाव खास त चुरूस कर सकते और बले बाजी आप प्रैक्टिस कर सकते एक तरीके से देखा जाए तो अगर आप देखे तो वक्त है आपके पास अगर आज का लेकिन लेकिन श्री लंका में एक सबसे बड़ी चीज है देखना ये भी जरूरी होता है कि वैदर फोरकास किस तरह की है क्य में नहीं रखा है केवल अपने बोलर्स के लिए अगर देखा जाए तो कोई दिक्कत नहीं हो रही है भारत के बले बाजों को सेकंड इनिंग में जरूर शिकरदवन जल्दी आउट हो गए अब इनों मुकुन वहां पे बले बाजी कर रहे है चेते शिर्फ पुजारा जो दोनों बले बाज जिन्होंने शतक बनाया था पहली इनिंग में दूसरी इनिंग में वो नहीं चल पाए लेकिन बात करते हैं जड़े जाकी क्योंकि अगर तीजरे दिन भारत का कोई गिंदबास इंपक्ट छोड़ने में काम्याब रा तो रविन जड़े जा हैं तीन विक दालूँगा और मैं आपका सेकंड स्पिनर तो हूँ अश्विन के बाद जब हंड्रेट परसें फिट होते हैं तो इनको बोलिंग करते हुए देखके मज़ा बहुत आता है क्योंकि बड़ा एक ईजी सा एक्षिन है बहुत रिदमिक एक्षिन है और जब बॉल के पीछे प कोशिश करते हैं जडेजा की ऐसी कोशिश बिल्कुल नहीं रहती है उनकी कोशिश यही रहती है कि मैं रहनों को रोकता रहूं और फिर मुझा विकेट्स खुद बखुद मिलेंगे क्योंकि जब 100% फिट होते हैं इनकी बॉड़ी लगती है बॉल के पीछे तो इनको एक्स कैसे दौरों पर जाएंगे मुझे मेरे तो यह नंबर वन स्पिनर होंगे खिलाया भी था पिशली बार जब दोनी कप्तान थे च्छे विकेट भी जडेजा ने वाँ पे लिये थे अश्विन को आपने बिठाया और आपके मेन स्पिनर रवी जडेजा बिल्कुल साउथ आ प्राइटिंग के उपर और सुधार कर लें तो बहुत बड़ा एक एसिट हो सकते हैं टीम के लिए बल्लेबाजी से क्योंकि डॉमेस्ट्री क्रिकेट में बहुत ज़्यादा रन बना है रविंज जडेजने प्रिपल हंडर्ड भी उनके नाम है बल्लेबाजी को ओसिद भी उस खिलाड़ी की जिसने डेब्यू किया गॉल टेस्ट में बल्लेबाजी से कल धमाल मचाया था और जब गिंद बाजी का मौका मिला तो वहाँ विराट कोली को विकेट लाके दिया ज्यादा बड़ा धमाल नहीं है लेकिन जो आपने प्रदरशन किया आपने बताया कि लेकिन मैं थोड़ा सा है रान था आज उनको जब इतनी बोलिंग नहीं दी गई मुझे थोड़ी सी हैरान गी हुई क्योंकि एक समय ऐसा था मुझे लग रहा था कि दोनों आपके फासबोलोस थके हुए तो क्यों ना हार्दिक पांड्या को बोलिंग दी जाया अगर उनको कॉछ का काम और बढ़ जाता है कि उनके साथ कम्यूनिकेट करते रहे ना बहुत जरूरी है और जिस तरीके से गिंबाजी उनके एक विकेट लाके दिया आपको हार्दिक पांडिया ने मनी सर उम्मीदे तो आपके लिए जगा दी है कि जो डेब्यू हुआ है शायद भरोसा करेंगे विराट कोली की Overseas टूर में जाएंगे तो आपको थर्ड सीमर के तौर पे यूज कर सकते है देखे मुझे तो बहुत पसंदा है मुझे उनका attitude बहुत बढ़िया लगता है उनकी body language बहुत बढ़िया लगती है और मैं हमेशा से कहता चला आया हूँ कि वो एक entertainer है और ऐसे entertainers की international cricket में खासतोर से test match cricket में भी बहुत जरूर है जी हां बहुत जरूरी है भारत के लिए और बात हम देश की champion बेटियों की करते है एक तबिष्ट जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ पांच विकेट चटकाए थे उनका सोरदार स्वागत हुआ राजधानी दिल्ली में प्रधान मंतरी नरेदर बोदी से भी भारते विमन्स ट्रीम की सभी खिलाड़ी मौपे मिली एक तबिष्ट से हमने कुछ दिर पहले बातचीत की थी वो आपको सुनबाते हैं किसी भी टूनमेंट का सबसे बड़ा मैच होता है इंडिया पाकिस्तान का मैच है और करना ही है पर जब हम ग्राउंड पर होता है तो हम सब का यही था कि ज्यादा स्यादा डॉट बॉल्स खिलाना है और डॉट बॉल्स खिलाएंगे तो उनके अगर सुरू में दो एक दो विकेड की तो उनकी मॉरल डाउन हो जाएगा और हम लोगों पाकिसान की टीम बड़ी पसंद आती है आपको शायद एशिया कप में भी फाइव विकेड हॉल वोड कप में फाइव विकेड हॉल उनकी भी एक प्लेयर ने यही बूला था कि इंटरनेशनल करकित हमाले खेलने आई हैं क्या पांच भी खेल ले सी तो हाँ अभी तो जैसे हम लोगों को कोई भी टीम हो मुझे यही रहता है कि टीम के लिए करना है और टीम को मतलब जैसे भी हो टीम को जीत दिलाना है अच्छा, यू बिलॉंग टू उत्राखंड और वहाँ पर इतना ज्यादा स्कोप नहीं है, पहाडों में तो आप वैसे भी क्रिकेट इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं रहता है, वहाँ से क्रिकेट खेलना, स्पिनर बनना, ये सब कैसे जर्नी रही है, जैसे मैंने अभी अच्छा, बहुत सारी लड़के ना, आपको देख रही होंगी और उनके लिए आप बहुत बड़े रोल मॉडल हो, तो जो क्रिकेट खेलना चाहती हैं, आप क्या बोलना चाहोगे उनको, ये ही बोलूँगे को खुल के खेलो, अच्छा केलो, और फेल्लेस खेलो, और सेलर अच्छी का विवाद जो है इस वक्त ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट में घमासान मचा रहा है, डेविड वोनर ने का है कि एक प्रस्ता उनकी तरफ से बेजा गया था क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया को, लेकिन प्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने उनकी मांग ठुकरा दी है, अब ऐसे में ऑस्ट्रेलिया के एक क्रिकेटर्स पर बेरोजगारी का संकट बढ़ गया है, वहीं बांगलदेश का दौरा और एशिज सीरीज भी खत्रे में पड़ती भी नजर आ रही है, मनीजर आपको लग रहा है विवाद थोड़ा ज्यादा खिज गया है, इगो शायद सामने आ गय कि वो इनकी किसी भी बात को मानने के लिए तयार नहीं है, बलकि यह कह रहे हैं कि जो हम कहें वो आप करें, लेकिन वो भी घलत है, आपको बीच का एक रास्ता देखना पड़ेगा, क्योंकि इससे क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया को तो नुकसान होगा, लेकिन वोर्ल्ड क्रिके और वो अपनी बाते रखते हैं, प्लेयर्स जो हैं उसके थूँ अपनी बाते रखते हैं, आपको लगता है कि कई बार जो प्लेयर्स एस्सोसियेशन होती है, उसके भी अपने कुछ हित होते हैं, जिसकी वज़े से टकराओ थोड़ा ज्यादा बढ़ जाता है, और जो की कि फ्लेयर्स एस्idelाट जो है प्लेयर्स एस्सोसियेशन उनके नीचे है, और वो चाते हैं कि प्लेयर्स एस्सोसियेशन उनकी बाते मानें, लेकिन मेरा मानना यह है चाला हुए ऐक ब्रिच होना चाहिए, जैसे मैं बार कहता चला जा रहा हूं, कि अगर कोई विवाद हो र मिलना चाहिए? I think ये एक revenue का तरीका है कि 26% चेहर test players को मिलना चाहिए और फिर कुछ percent first class cricket में जाना चाहिए और बाकी जो है वो board के पास रहना चाहिए So probably उसी तरह की मांग कर रहे हैं या उससे ज़्यादा मांग कर रहे हैं जिसकी वज़े से इतनी ज़्यादा problem होगी प्रॉब्लम है और अगर Australia इस problem को solve नहीं करेगा बंगलदेश टोर है उनके सामने Ashes सीरीज है और डेविड वॉनर तो बहुत पहले कह चुके हैं फिर आप Ashes में अपनी second string की जो line-up है उसको भेजिए हमारे भरो से मद बैठिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया फिलहाल इस खास पेश शेश में ताई News Nation पर खबरों का सलसिल अशारी है नमस्कार